हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे evs का chapter animals around us. You see a dog barking in your house, bird twittering on the window of your room, squirrel running in the garden and butterfly sitting on the sunflower. ये सब जो animals होते हैं, जैसे डॉग हो गया, बर्ड्स हो गए, ये आसपास आपके घरों में आपने देखे होंगे। स्क्वेरल को भी आपने गार्डन में घूमते हुए देखा होगा। तो ये सब आसपास जो animals होते हैं, ये सब कैसे होते हैं? बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं। जैसे कि आप पिक्चर में देख ही रहे हैं, जैसे काउ है, डॉग है, sheep, camel, duck, fish, goat, sparrow, ये सब, ये सभी animals आपके आसपास नज़र आते हैं। अब बात आती है कि animals होते कौन-कौन से हैं, उसके लिए हम पढ़ेंगे काइंड्स ऑफ एनिमल। तो सबसे पहले आता है इसमें लैंड एनिमल। लैंड animals कौन से होते हैं? जो आपके लैंड पर रहते हैं, ज़मीन पर रहते हैं। For example elephant, tiger, camel, zebra, horse, ये सभी animals लैंड animals कहलाते हैं। नेक्स्ट आता है water animals. Some animals like fish, octopus, shark, whale live in water. ये सभी animals कौन से होते हैं? जो वाटर में रहते हैं। उसके बाद आता है amphibians. Some animals like frog, tortoise, duck, crocodile, ये सब कौन से होते हैं? जो लैंड और वाटर दोनों में रहते हैं, उनको हम एम्फीबियंस बोलते हैं। नेक्स्ट आता है wild animals. Wild animals like lion, giraffe, zebra and elephant. जो भी animals Forest में रहते हैं वो सभी Wild Animals कहलाते हैं। इसके अलावा जिराफ जो होता है वो हमारा सबसे टॉलेस्ट एनिमल कहलाता है। नेक्स्ट आता है domestic and pet animals. Domestic animals कौन से होते हैं? जो हमारे घरों के पास रहते हैं। For example cow, hen, sheep और पेट animals जिनको हम पालते हैं, फॉर एग्जाम्पल कैट, डॉग। उसके बाद आता है बर्ड्स। बर्ड्स कौन से होते हैं? जो जिनके दो लेग्स होते हैं, विंग्स होते हैं और जो उड़ सकते हैं। कुछ animals इसमें ऐसे भी होते हैं जो उड़ते नहीं हैं, जैसे पेंगुइन। उसके अलावा नेक्स्ट आता है हमारा इंसेक्ट। इंसेक्ट्स कौन से होते हैं? जो बहुत ही ज़्यादा स्मॉल animals होते हैं, जिनके सिक्स लेग्स होते हैं और उनके पंख भी होते हैं जिससे वो उड़ सकते हैं। For example butterfly, ant, caterpillar और हाउस फ्लाई। आइए अब वर्कशीट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, answer in one word, where does a rabbit live? Rabbit कहाँ रहता है? ब्यूरो। नेक्स्ट है, which type of animal a fish is? Fish किस टाइप का एनिमल है? Water animal. Where does an elephant live? Forest. Name a bird that can not fly. Ostrich. What help insects to fly? Insects को फ्लाई करने में कौन मदद करता है? Wings.
नेक्स्ट आता है write B for big animals and S for small animals. यहाँ पे मैंने animals के नेम लिखे हुए हैं और हमें नेम पढ़कर ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा बिग एनिमल होता है और कौन सा स्मॉल। सबसे पहले जिराफ तो बिग आएगा, ant small, parrot small, duck small, rabbit small, squirrel small, elephant big, frog small. Next आता है write W for wild animals and P for pet animals and D for domestic animals. जैसे यहाँ पे बियर लिखा है तो बियर के लिए हम क्या लिखेंगे? W, cat pet animal, parrot also pet, lion wild animal, cow domestic, goat domestic, camel also domestic, tiger wild animal. उसके बाद आता है मैच द फॉलोइंग कॉलम्स। दोनों तरफ कॉलम्स बनाए हुए हैं, कॉलम ए कॉलम बी। यहाँ पर क्या करना है हमें, जो भी animals यहाँ रहता है उसी के हिसाब से हमको मैच करना है। जैसे एलिफेंट, एलिफेंट कहाँ रहता है? Land, whale water, crocodile land and water, dog home. So friends, ये थी evs की वर्कशीट। इसके अलावा मैंने एक और वर्कशीट डाली हुई है, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक सेंड कर दिया है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।